टीम इंडिया के एक्स कैप्टन विराट कोहली लंबे समय से फॉर्म में नहीं है। उनके बल्ले से रन नहीं निकल रहे हैं, उस तरह से नहीं निकल रहे जैसे पहले निकला करते थे। तो इस पर बहुत सारे फैंस का, क्रिटिक्स का ये भी कहना है कि जब से विराट कोहली की शादी हुई है उनका फॉर्म ख़राब हो गया है, वो पहले की तरह बैट्समैन नहीं रह गए हैं। क्या ये बात सच है? इसको हम पता करेंगे फैक्ट के ज़रिए, स्टैट्स के ज़रिए कि विराट कोहली शादी के पहले कैसे बैट्समैन थे और शादी के बाद कैसे बैट्समैन है। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। स्टार्ट करते हैं आज का एपिसोड। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं विक्रम प्रताप सिंह, आपका दोस्त और होस्ट। और आज का इंटरेस्टिंग वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूं। ये पता है क्या है? ये है सी टाइप चार्जर। जी हाँ, आजकल के मोबाइल में सी टाइप चार्जर लगता है। ये चार्जर तो बहुत अच्छा काम करता है, लेकिन हमारे लाइफ में कई सी टाइप लोग भी होते हैं। यहाँ पे सी का क्या मतलब है ये मैं एक्सप्लेन नहीं करूँगा, आप जानते हैं। और ऐसे ही सी टाइप लोग जो हैं वो बोलते हैं कि विराट कोहली शादी के बाद से ख़राब बैट्समैन हो गए हैं। मैं उनको सी टाइप क्यों कहता हूँ, आगे जो मैं स्टोरी आपको दिखलाने वाला हूँ, आगे जो मैं आपको स्टैट्स दिखलाने वाला हूँ, उससे सब कुछ बहुत ही क्लियर कट साफ हो जाएगा। इस बात का हम पता कैसे लगाएंगे कि विराट शादी से पहले कैसे बैट्समैन थे, शादी के बाद कैसे बैट्समैन हैं। वो शादी से पहले भी बहुत लंबा अरसा खेले, शादी के बाद भी बहुत लंबा अरसा खेले। इसके लिए हम ये करने जा रहे हैं कि हम देखेंगे कि विराट ने शादी से दो साल पहले तक कैसा परफॉर्म किया। मतलब ग्यारह दिसंबर दो हज़ार सत्रह को विराट ने शादी की है, मतलब दिसंबर दो हज़ार पंद्रह से दिसंबर दो हज़ार सत्रह तक विराट ने कैसा परफॉर्म किया, इसको हम कंपेयर करेंगे विराट की शादी के दो साल बाद के पीरियड से। मतलब दिसंबर 2017 से दिसंबर 2019 तक विराट ने कैसा परफॉर्म किया। अगर इसमें ऊंच नीच आती है तो हम तो ये कह सकते हैं कि विराट के ऊपर शादी का असर पड़ा है, अनुष्का का असर पड़ा है। तो क्या है मामला, क्या है फैक्ट, क्या है सच्चाई, ये आपके सामने आ रहा है बस तुरंत। तो दोस्तों आपकी स्क्रीन पर आ चुका है वो स्टैट्स जिसमें आपको पता चलेगा कि शादी से पहले दो साल के पीरियड में विराट कैसे बैट्समैन रहे थे। तो देखिए, उन्होंने तीनों फॉर्मेट को मिला करके ग्यारह दिसंबर दो हज़ार पंद्रह से लेकर के दस दिसंबर दो हज़ार सत्रह तक, ग्यारह दिसंबर दो हज़ार सत्रह को उनकी शादी हो गई, इसलिए हमने दस दिसंबर तक का डेट लिया है। इस दौरान विराट ने तिरासी इंटरनेशनल मैचेस खेले, तीनों फॉर्मेट को मिलाकर के तिरानवे इनिंग्स में बैटिंग की, रन बनाए पाँच हज़ार चार सौ तेरह, सेंचुरी जमाई अट्ठारह और हाफ सेंचुरी जमाई तेईस, मतलब दो साल में 18 इंटरनेशनल सेंचुरी। सोच लीजिए कितने बड़े बैट्समैन रहे हैं Virat Kohli. During this period Virat's overall average was 76.23, मतलब उनका ओवरऑल औसत जो है, एवरेज जो है वो इस पीरियड में 76.23 का था। और स्ट्राइक रेट कितना था? 86.40, छियासी दशमलव चार जीरो, छियासी असारिया चार जीरो। और देख लीजिए इस दौरान उन्होंने 22 टेस्ट मैच खेले, इसमें एवरेज 75 के ऊपर 109, नौ और वनडे खेले उन्होंने इस दौरान 36, एवरेज 81 से ऊपर और सेंचुरीज 9। और टी ट्वेंटी खेले 25 और एवरेज रहा 67 से ऊपर का। ये रहा शादी से पहले के दो साल के पीरियड में विराट कोहली का परफॉर्मेंस इन इंटरनेशनल क्रिकेट। अब देख लीजिए शादी के दो साल बाद के पीरियड में विराट कोहली का इंटरनेशनल परफॉर्मेंस कैसा रहा था। दोस्तों आपकी स्क्रीन पर आ चुका है शादी के दो साल बाद के पीरियड में विराट कोहली का परफॉर्मेंस, यानी कि 12 दिसंबर 2017 से 11 दिसंबर 2019 तक। और देख लीजिए इस दौरान उन्होंने 78 मैचेस खेले, 90 इनिंग्स में बैटिंग की, 5101 रन बनाए, सेंचुरीज एग्जैक्टली सेम 18, हाफ सेंचुरी 22। मतलब रन करीब करीब उतने ही बनाए हैं, इनिंग्स कम है और मैच भी जो है थोड़े कम है, इसलिए रन भी थोड़े कम है। एवरेज क्यों कम है? देखिए इस दौरान विराट का एवरेज जो है 68.0 का है और स्ट्राइक रेट 79.66 का है। स्ट्राइक रेट करीब करीब सेम है, एवरेज में आप देख सकते हैं कि गिरावट है, लेकिन एवरेज कम क्यों है? तो मैं आपको बता दूं कि इस टेबल में वो चीज़ नहीं लिखा है जो पिछले दो शादी से पहले के जो दो साल पीरियड थे उसमें विराट नौ बार नॉट आउट रहे थे और शादी के बाद के पीरियड दो साल वाले पीरियड में विराट छः बार नॉट आउट रहे हैं। तो तीन बार नॉट आउट होने के कारण जो एवरेज उनका थोड़ा ज़्यादा दिखता है पिछले शादी के पहले वाले पीरियड में। अदरवाइज टेस्ट 21 और एवरेज 58.60, 107, ओडीआई 36, एवरेज 85 के ऊपर 111, टी ट्वेंटी पच्चीस, एवरेज बावन के ऊपर 52 के ऊपर। मतलब विराट शादी के पहले के दो साल और शादी के बाद के दो साल लगभग ऑलमोस्ट सेम आइडेंटिकल बैट्समैन रहे हैं, लगभग आइडेंटिकल उनका परफॉर्मेंस रहा है। वनडे में बाद में ज़्यादा अच्छा हो गया, टेस्ट में पहले थोड़ा ज़्यादा अच्छा था, लेकिन कुल मिलाकर के आप देखेंगे तो इन दोनों पीरियड में उन्होंने पाँच पाँच हज़ार रन बनाए हैं, सेंचुरीज भी अट्ठारह अट्ठारह की हैं। तो लगभग लगभग विराट एक जैसे बैट्समैन रहे शादी से पहले भी दो साल में और शादी के बाद भी दो साल में। तो ऐसे सी टाइप के चार्जर जो लोग कहते हैं कि विराट कोहली शादी के बाद कमज़ोर हो गए या विराट कोहली पे अनुष्का शर्मा का असर अच्छा नहीं हुआ, वो वाकई सी टाइप लोग हैं। ऐसे लोगों को हम सी सल्फेट भी बोलते हैं। सी का नाम हम पूरा यहाँ क्या होगा ये नहीं बतलाऊंगा। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। इसको लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसको अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए ताकि लोग भी जाने, ये मिथ बस्ट हो कि शादी का कोई निगेटिव असर विराट कोहली के करियर पर पड़ा है।